वीडियो 4 महागुन मॉर्फस 3BH के फ्लैट यह इसका लॉबी है एंट्रेंस में एंट्रेंस में एंट्री करते हैं थोड़ा सा यह कबर्स बने हों हैं आएंट्री के साथ ही ड्रोइंग और डाइनिंग काम कियावाय उपर काफी अच्छा यह इसका ड्रोइंग रूम है और सामने में सबी रूम से और किचन से कनेक्ट होती हैं से इसमें सबसे पहले जो लोकेशन है एक यह balcony सबसे पहले एक balcony यह हो गए और यह सामने में पार्क है काफिए बड़ा वाइट पार्क बड़ा थोटी मेंटेंड करती है यहां से इंटर्च करते ही राइट साइड को ट्रोंग डेनिंग किचन बैडरूम में कनेक्ट करते हैं इसमें सबसे पहले हम आपको दिखा र और यह इसमें क्रोकरी कटलरी के लिए अलमीराज बनाई हूए है इसी से लेप साइड में एंटर के राइट साइड में जो अभी एंटर किचन है जो अब बोड़िलिर किचन है आपको इसके साथ भी एक योटिलेटी बालकनी दिय हुई है जो उसी पार्क के तरफ है यहां से बाहर निकलते हैं ही डाइनिंग एरिया और सामने का एक बेडरूम है कम्प्लिट आपका वुड़न वर के अलमीरा से भी बनी हुई है यह बैड के लिए स्पेस है इसमें यह बेडरूम में वुड़न फ्लोरिंग और इसी के साथ कोमन टोईलेट और अटैज दोनों समाजा इसका है यहां से अंदर की तरफ यहां से साथ में आगे बढ़ेंगे तो एक बाल करीरा है मिलखे क्रेशें कर आए इसमें बीडर से तरफess की नोःत है कि करनेके और निकलेर में से करेंके करें और और डाइनिंग राइड साइड में एक बेडरूम है सेचिंड वा सामने में बुड़न वार्क एक ये बाक्रूम है इसका अटेच इसके साथ भी वाल्कन है और एक स्टोर्रूम अंदर की ताथ प्लस ये वाइड खुलापन है यहां से वापिस जाते हैं तो फिर डाइनिंग स्पेस में और राइट साइड को एंट्री करेंगे तो मास्टर बैट्रूम इसमें एंट्रेंस के साथ ही काफी अच्छा वोडन वर्क दिया हुआ है और सामने में डैसिंग एरिया है प्लस बाथ रूम इसका और इसका साइज है इसके साथ भी बालकनी प्लस इस्टोर मिलेगा आपको इसकी बालकनी काफी बड़ी है टिक टाप स्पेस है एक स्टूर इदर भी है इसमें और सेम पारक की लोकेशन इदर भी है इसमें फाइनल आपको इसका बात हम दिखा देता हूँ टब लगावा है इसमें काफ्य अच्छे फिटिंग से साफ सुत्रा है यासे return में मैं आपको शी bed room को size दिखा देता हूँ यासे वाप्शी करते में मैं आपको drawing dining से connect कर देता हूँ भार निकलेंगे तो drawing room, tip thing space & tip thing